हेलो दोस्तों, मैं लौट के आ चुका हूँ martial god के एक न्यू एपिसोड के साथ। अब तक अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए इस तरह की न्यू वीडियो डेली देखने के लिए। अब तक हमने martial god में देखा कि यान डायनेस्टी का एंसेस्टर और एम्पायर अंकल के साथ Chu Feng उस जगह के अंदर चला जाता है और उधर Chu Feng और वो दोनों आदमी को उधर एक इविल स्पिरिट मिल जाता है, मगर एम्पेरर का अंकल Chu Feng और एंसेस्टर को धोखा दे के उस इविल स्पिरिट के साथ हाथ मिला के एंसेस्टर को मारने की कोशिश करता है। आज के एपिसोड के शुरुआत में हमें दिखाया जाता है वो इविल स्पिरिट और एम्पेरर का अंकल एंसेस्टर के ऊपर अटैक कर देता है, मगर एंसेस्टर बहुत ही आसानी से उन दोनों का अटैक को रोक देता है और कहने लगता है उन दोनों से, आज तुम मुझे इधर मारने आए हो, मगर आज मैं तुम्हारे हाथों से नहीं मरूंगा, तुम दोनों ही मेरे हाथों इधर मरोगे। तभी हमें दूसरी तरफ Chu Feng को दिखाया जाता है जो एंसेस्टर के इतने सारे पावर को देख के हैरान हो चुका है और वो कहने लगता है कि एंसेस्टर का पावर तो बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए शायद उनके फादर ने एंसेस्टर को एम्पेरर बनाया होगा। तभी Chu Feng उधर से भागने की कोशिश करता है, मगर वो इविल स्पिरिट और एम्पेरर का अंकल उधर एक प्रोटेक्शन फॉर्मेशन को क्रिएट कर देता है, जिसकी वजह से चारों ओर एक बैरियर आ जाता है। और तभी Chu Feng उस बैरियर को तोड़ने की कोशिश भी करता है, मगर Chu Feng तोड़ नहीं पाता है। तभी Chu Feng कहने लगता है, मेरे पावर से मैं इस फॉर्मेशन को तोड़ नहीं सकता, अगर मैं कुछ भी करके इस फॉर्मेशन को तोड़ पाता तो मैं बाहर से बैकअप को इधर बुला पाता। तभी हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है उस जगह पे कुछ चीज से बहुत सारा रोशनी निकलने लग जाता है, जिसको देख के Chu Feng कहने लगता है इधर क्या हो रहा है, ये सारा रोशनी किधर से आ रहा है। तभी हमें दिखाया जाता है एम्पेरर के अंकल के हाथ पर कुछ लोटस जैसा कुछ होता है, जिसको देख के एंसेस्टर बहुत ही हैरान हो जाते हैं और कहने लगते हैं ये तो गोल्डन रेडियंस लोटस फ्लावर है, और अपने ब्रदर को कहने लगता है तुम क्या इसकी मदद से मुझे इधर मारने वाले हो। तभी हमें नेक्स्ट सीन में बताया जाता है ये गोल्डन रेडियंस लोटस फ्लावर एक अटैकिंग ट्रेजर है और ये जान डायनेस्टी में सिर्फ एक ही है और इस ट्रेजर की मदद से किसी भी लॉर्ड रिलिम के बंदे को बहुत ही आसानी से मारा जा सकता है। तभी हमें दिखाया जाता है एम्पेरर का अंकल अपने ब्रदर को कहने लगता है, जब फादर ने तुम्हें एम्पेरर बनाया था उस दिन ही फादर ने मुझे इस लोटस को दिया था, मगर आज उन्हीं के दिए हुए इस ट्रेजर की मदद से उनके फेवरेट सन को मैं इधर मार डालूंगा। तभी दिखाया जाता है एंसेस्टर एक स्वॉर्ड को निकाल लेता है और अपने ब्रदर को कहने लगता है, ब्रदर तुमने मुझे बहुत ही अंडर एस्टिमेट किया है, तुम्हारा ये golden radiance lotus flower powerful होगा, मगर फादर ने मुझे इससे बचने के लिए एक चीज पास डाउन किया है और उस स्वॉर्ड की मदद से लोटस फ्लावर के अटैक से बचने के लिए क्रिम्सन ड्रैगन हेवनली सील का यूज कर देता है और तभी वो दोनों अटैक उधर क्लैश कर जाते हैं, जिसकी वजह से उधर एक बहुत बड़ा धमाका होता है। तभी एंसिस्टर कहने लगता है, मेरा ये crimson dragon heavenly sword attack के साथ साथ डिफेंस भी कर सकता है। तभी हमें दूसरी तरफ एम्परर के अंकल को दिखाया जाता है, जो अपने ब्रदर के इस बात पे बहुत ही हंसने लगता है और कहने लगता है, मैं जानता हूँ मेरे इस लोटस फ्लावर से बचने के लिए फादर ने तुम्हें क्रिम्सन ड्रैगन स्वॉर्ड को दिया था और ये अटैक के साथ साथ डिफेंस भी कर सकता है, साथ ही साथ ये बहुत ही पावरफुल है, मगर इसको यूज करने के लिए बहुत ही पावर चाहिए और इसकी यूज की वजह से खुद के ऊपर ही बहुत ही प्रेशर पड़ता है। और क्योंकि ये स्वॉर्ड तुम्हारे पास था इसलिए ही मैं आज तक इस दिन का वेट कर रहा था। तभी हमें दूसरी तरफ एंसिस्टर को दिखाया जाता है, जिसके मुंह से बहुत सारा खून निकल आ जाता है। तभी उसका ब्रदर कहने लगता है, अब तो तुमने इस स्वॉर्ड को यूज कर दिया है, इसकी वजह से तुम्हारे इंटरनल इंजुरी हुआ है। तभी वो इविल स्पिरिट को कहने लगता है, तुम किसका वेट कर रहे हो, इसका सारा सोर्स एनर्जी तुम्हारा ही है। तभी दिखाया जाता है वो इविल स्पिरिट एंसिस्टर के ऊपर अटैक कर देता है, मगर एंसिस्टर अपने क्रिम्सन ड्रैगन स्वॉर्ड की मदद से उस इविल स्पिरिट के ऊपर अटैक कर देता है और वो अटैक उस इविल स्पिरिट के आर पार हो जाता है। तभी हमें एम्परर के अंकल को दिखाया जाता है, जो इविल स्पिरिट को कहने लगा है, इविल स्पिरिट तुमने क्या रियली में सोचा था हम दोनों भाई रियली में इधर फाइट करने वाले हैं? हम दोनों ने ये सारा एक्टिंग किया था इंटेंशनली तुम्हारे गार्ड को डाउन करने के लिए। तुम बहुत ही पावरफुल होंगे मगर तुम्हारे पास कुछ भी ब्रेन नहीं है। इस बात को सुन के इविल स्पिरिट बहुत ही गुस्से में आ जाता है और कहने लगता है, आज मैं तुम दोनों को इधर ही मार डालूंगा, और ये कह के अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। तभी एंसिस्टर अपने क्रिम्सन ड्रैगन स्वॉर्ड की मदद से उस इविल स्पिरिट को बहुत सारे टुकड़ों में काट देता है। तभी एंसिस्टर अपने ब्रदर को कहने लगता है, ब्रदर थोड़ी देर पहले जो आपने गोल्डन रेडियंस लोटस फ्लावर को निकाला था, मुझे देख के लगा वो रियल है, इसलिए मैंने अपने क्रिम्सन ड्रैगन स्वॉर्ड को निकाल लिया था। तभी एम्पेरर का अंकल कहने लगता है, वो रियल नहीं था, मैंने अपने इमेजिनेशन से उसे बनाया था और अपना पावर भी थोड़ा उधर डाला था, इसलिए शायद तुम्हें ऐसा लगा वो रियल है, तुम ही इसको देख लो। और ये कह के उस लोटस की मदद से एंसिस्टर के ऊपर अटैक कर देता है, मगर जब एंसिस्टर के पास वो लोटस पहुंच जाता है तब वो लोटस एंसिस्टर के ऊपर हमला करने लग जाता है, जिसको महसूस करके एंसिस्टर कहने लगता है ये तो रियल है, मगर एंसिस्टर के पास जो एलिट आर्नामेंट होता है उसकी वजह से इस अटैक से एंसिस्टर बच जाते हैं। तभी हमें दिखाया जाता है उनका ब्रदर कहने लगता है, मैं जानता ही था फादर ने तुम्हें एक एलिट आर्नामेंट भी दिया है जिसका नाम ड्रैगन बोन रोब है, मगर तुम मेरे गोल्डन रेडियंस लोटस फ्लावर के असली पावर को नहीं जानते हो। अगर मैं फुल पावर लगाता हूँ तुम्हारा ये एलिट आर्नामेंट भी मेरे अटैक को नहीं रोक पाएगा। और ये केके अपने ब्रदर के ऊपर फिर से अटैक कर देता है। तभी हमें दूसरी तरफ Chu Feng को दिखाया जाता है जो अब तक उस बैरियर को तोड़ चुका है, तभी Chu Feng ये सारा कुछ देख के कहने लगता है, एम्पायर के अंकल ने तो एंसेस्टर के ऊपर रियली अटैक कर दिया है, इधर क्या हो रहा है मुझे भी अच्छी तरीके से मालूम नहीं हो रहा है। अगर इस तरीके से ही होता रहा तो हम सारे लोग इधर ही मर जाएंगे। और तभी अचानक से Chu Feng अपने पावर की मदद से एक मैसेज उस क्रैक की मदद से बाकी लोगों के लिए भेज देता है। तभी हमें एंसेस्टर को दिखाया जाता है जो इस अटैक की वजह से थोड़ा घायल हो चुके हैं और वो बहुत ही गुस्से में अपने ब्रदर को कहने लगता है, तुम क्यों मुझे इधर अटैक कर रहे हो।
तभी एंसेस्टर का ब्रदर एंसेस्टर को कहने लगता है, ब्रदर तुम इसके लिए मुझे ब्लेम नहीं कर सकते हो क्योंकि मैं कुछ ही सालों बाद मरने वाला हूँ और एक मरता हुआ आदमी हमेशा अपनी ज़िंदगी के बारे में ही सोचता है और बहुत सालों से मैं अपनी ज़िंदगी को बढ़ाने के लिए बहुत सारे चीज़ को ढूंढ रहा था। आखिरकार मुझे एक चीज़ मिल गया जिसका नाम इमॉर्टल ग्रास है, मगर ये चीज़ बहुत ही रेयर होता है और मैं जानता था तुम कभी भी इतने रेयर चीज़ को मेरे लिए बाय नहीं करोगे। और जब जी डायनेस्टी, जाओ डायनेस्टी और लूज डायनेस्टी ने एक साथ मुझे एक ऑफ़र किया जिसमें तुम, तुमको मारने के बदले वो लोग मुझे ये इमॉर्टल ग्रास देने के लिए एग्री हो गए थे, तब मैं भी इस एग्रीमेंट में के लिए मान गया। तभी एंसेस्टर अपने ब्रदर के इस सारे बातों को सुन के बहुत ही गुस्से में आ जाते हैं और कहने लगते, एल्डर ब्रदर तुम क्या स्टूपिड हो, वो तीनों डायनेस्टी हमेशा से जियान डायनेस्टी को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और मैं ही वो हूँ जो उनके साथ फाइट कर सकता है और उन लोगों को मुझे मारने में मदद करने की वजह से तुम सिर्फ मुझे ही नहीं मारोगे, साथ ही साथ तुम जियान डायनेस्टी को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हो। तभी हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है Chu Feng एम्पेरर के अंकल के पीछे आ जाता है और एम्पेरर के अंकल के ऊपर अटैक करके कहने लगता है, ओल्ड बास्टर्ड तुम इधर ही आज मरोगे। मगर Chu Feng को अपने ऊपर अटैक करते हुए देख के वो, वो एल्डर Chu Feng को कहने लगता है, तुम्हारे जैसा एक छोटा सा कीड़ा क्या आज मुझे अटैक करने की हिम्मत कर रहा है, तुम क्या इधर अपनी मौत को ढूंढ रहे हो। और ये कह के Chu Feng के ऊपर एक अटैक कर देता है। तभी ये अटैक Chu Feng को लगने से पहले ही Chu Feng के सामने मंकी ब्रदर आ जाता है और Chu Feng को प्रोटेक्ट कर लेता है और मंकी ब्रदर को उधर देख के Chu Feng भी खुश हो जाता है। तभी मंकी ब्रदर Chu Feng को कहने लगता है, इधर क्या हो रहा है। तभी Chu Feng मंकी ब्रदर को कहने लगता है, ब्रदर आप एंसेस्टर को प्रोटेक्ट कीजिए क्योंकि एम्पायर का अंकल एंसेस्टर को मारने की कोशिश कर रहा है।
तभी Chu Feng का बात सुन के मंकी ब्रदर एम्पायर के अंकल के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है और तभी हमें दिखाया जाता है सारे लोग भी उधर आ चुके हैं।
तभी सारे लोगों को उधर आते हुए देख के एम्परर का अंकल उधर से भागने लग जाता है। तभी दिखाया जाता है एम्परर अपने फादर के पास आ जाता है और अपने फादर को पूछने लगता है, फादर क्या आप ठीक है, ऐसे कैसे हो गया? तभी एंसेस्टर भी कहने लगते हैं, मैंने कभी भी नहीं सोचा था एल्डर ब्रदर ये भी कर सकते हैं। तभी एम्परर सारे लोगों को कहने लगता है, हम और अंदर नहीं जा सकते, इसलिए हमें इधर से जाना होगा। मगर मंकी किंग कहने लगता है, हम ऐसे बाहर नहीं जा सकते, मुझे महसूस हो रहा है इसके आगे बहुत ही पावरफुल फॉर्मेशन है। तभी थोड़ा आगे जाने के बाद उधर कोई पानी दिखाई देता है उन लोगों को। तभी मंकी ब्रदर कहने लगता है, इधर बहुत ही पावरफुल स्पिरिचुअल पावर है इस पानी में, और इस पानी के अंदर हेवन और अर्थ का स्पिरिचुअल पावर के साथ साथ मुझे ये भी लगता है इस पानी में स्पिरिचुअल फॉर्मेशन का एसेंस भी है।
और
और इधर ही में हमारा आज का एपिसोड एंड होता है। video अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। Thank you.